पैसे गिनते गिनते थक जाओगे। 80 वर्षों बाद 28-29 जून को आषाढ़ अमावस्या, छह राशियाँ होंगी करोड़पति। दोस्तों, हिंदू धर्म में आषाढ़ मास की अमावस्या का विशेष महत्व बताया गया है। आषाढ़ अमावस्या तिथि को स्नान, दान और धर्म कर्म के कार्यों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण बताया गया है। मान्यता है कि इस दिन पितृ तर्पण करने से जीवन में सुख सौभाग्य की प्राप्ति होती है और पितरों का आशीर्वाद मिलता है। इस दिन भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी जी का पूजन करने से कष्टों से छुटकारा मिलता है। यह आषाढ़ अमावस्या पितरों की कृपा प्राप्त करने और पितरों की श्राद्ध तर्पण के लिए विशेष मानी गई है, इसलिए इसे आषाढ़ पितृ अमावस्या कहा जाता है। इस बार आषाढ़ अमावस्या 28 जून और 29 जून दोनों ही दिन है। दोनों ही दिन आषाढ़ अमावस्या का स्नान, दान, पूजन, श्राद्ध तर्पण और उपाय किए जा सकेंगे। आज के दिन आप यानी कि विशेष रूप से दान दक्षिणा भी कर सकते हैं। दोस्तों, यह 28 जून को सुबह पाँच बजकर सैंतालीस मिनट से शुरू होगी और 29 जून को यह आषाढ़ अमावस्या सुबह आठ बजकर पचपन मिनट तक यानी कि रहेगी। इस हिसाब से आप 28 और 29 जून दोनों ही दिन यह आषाढ़ अमावस्या का पर्व मना सकते हैं। दोस्तों, इस बार आषाढ़ अमावस्या के दिन कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं। इस आषाढ़ अमावस्या को हलहारिणी अमावस्या भी कहा जाता है। अमावस्या के दिन आप दान करें और पितरों की कृपा प्राप्त करने के लिए श्राद्ध तर्पण करें, गरीबों को आप दान करें। सबसे पहले तो आप सूर्योदय से सुबह उठें, सूर्योदय से पहले और स्नान दान करें, पवित्र तीर्थों में जाकर स्नान करें। पवित्र तीर्थ जैसे कि गंगा सरोवर में नहीं जा सकते तो अपने घर पर ही गंगा जल डालकर नहाने वाले पानी में डालकर जरूर नहाएं। इससे आपके ऊपर माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त होगी। माँ लक्ष्मी की कृपा से आपके घर में सुख समृद्धि हमेशा बनी रहेगी। दोस्तों, इस बार सर्वार्थ सिद्धियोग और अमृत सिद्धियोग भी बन रहा है इस बार की यानी कि आषाढ़ अमावस्या के दिन, जिसके कारण यह आषाढ़ अमावस्या बहुत ही खास बन गई है, बहुत ही शुभ दुर्लभ शुभ संयोग में आ रही है, जिस कारण इसका लाभ छह राशियों को मिलने जा रहा है। कुछ ऐसी विशेष राशियां हैं जिनके ऊपर माता लक्ष्मी की विशेष कृपा रहेगी। माता लक्ष्मी की कृपा से इस बार इन छह राशियों को लाभ मिलने वाला है। इस बार की यह आषाढ़ अमावस्या माता लक्ष्मी कृपा से इन छह राशियों के लिए बहुत ही लकी रहने वाली है। अनेकों प्रकार के लाभ, धन, मान, सम्मान, यश की प्राप्ति होगी। तो दोस्तों, आखिर ये भाग्यशाली राशियां कौन-कौन सी है जिनको विशेष लाभ होने जा रहा है और जिनकी हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि सबसे पहली और खुशनसीब जो राशि आती है वो है यहाँ पर मेष राशि। मेष राशि की आपको बता दें कि इस बार 28 और 29 जून को आषाढ़ अमावस्या है। इस दिन कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं, जिस कारण माता लक्ष्मी की खास कृपा आपके ऊपर रहेगी। माँ लक्ष्मी कृपा से मेष राशि के जातकों अपार धन संपत्ति का फायदा उठा सकते हैं। व्यापार में रुकावटें दूर होंगी और ज़मीन प्रॉपर्टी का सौदा कर सकते हैं। अनेक चीज़ों में, जैसे कि महत्वपूर्ण चीज़ों में आपको सफलता प्राप्त होगी। जो कुछ कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। लाभ की स्थिति लगातार बनी रहेगी। व्यापार में वृद्धि होगी। कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। साथ ही साथ धन व्यापार में वृद्धि होगी। लाभ की स्थिति लगातार बनी रहेगी। कोई भी कार्य अधूरा नहीं रहेगा। हर चीज़ में आपको सफलता मिलेगी। नौकरी व्यापार में आपको तरक्की प्राप्त होगी। नौकरी में प्रमोशन होगा और सैलरी में वृद्धि होगी। कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। आ रही रुकावटें, परेशानियां भी आपकी दूर होने वाली है। सुख समृद्धि बढ़ेगी। बता दें कि अगली जो राशि आती है वो है यहाँ पर कन्या राशि। कन्या राशि के आपको बता दें कि इस बार यह आषाढ़ अमावस्या आपके लिए बहुत ही खास है। इस दिन कई सारे दुर्लभ संयोग बन रहे हैं। माता लक्ष्मी कृपा से धन संपत्ति का इजाफा होगा। बड़े कारोबारियों से आप संबंध बेहतर बना सकते हैं। घर का निर्माण करेंगे, जमीन प्रॉपर्टी का सौदा करेंगे। साथ ही साथ मार्केटिंग के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं तो विशेष लाभ होगा। अनेक प्रकार के धन लाभ के योग बन रहे हैं। जीवन में चल रही परेशानी आपकी खत्म हो जाएगी। जो भी कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का आप प्रयास करेंगे। साथ ही साथ आपके व्यापार में वृद्धि होगी। लाभ की स्थिति लगातार बनी रहेगी। कार्यों में वृद्धि होगी। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। साथ ही साथ धन आवक में आपको वृद्धि देखने को मिलेगी। अब अगली जो राशि आती है दोस्तों वो है यहाँ पर मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों यानी कि तीसरी जो राशि है मिथुन राशि, आपके व्यापार में वृद्धि होगी। वैवाहिक जीवन में सुखमय समय बिताएंगे। संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं। धन से मालामाल बन सकते हैं। धन संपत्ति का इजाफा होगा। करोड़पति बनने के कई सुनहरे मौके मिलेंगे। बता दें कि घर परिवार में सुख शांति बनी रहेगी। जीवन साथी कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे। जीवन साथी से मतभेद खत्म होंगे। जीवन साथी के साथ काफ़ी मधुर संबंध बने रहेंगे और घर परिवार के सुख साधनों में वृद्धि करेंगे। साथ ही अनेकों प्रकार के लाभ देखने को मिलेंगे। जो कार्य अभी तक अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। महत्वपूर्ण सफलताएं प्राप्त हो सकती है। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएं काफ़ी कारगर साबित होगी। जो कार्य रुके हुए थे, जो पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। साथ ही साथ व्यापार में वृद्धि होगी। कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। महत्वपूर्ण सफलताएं प्राप्त होंगी। आपके कार्यों में आ रही रुकावटें भी दूर होंगी। साथ ही साथ धन व्यापार में वृद्धि होगी। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से आपको लाभ देखने को मिलेगा। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएं काफ़ी कारगर साबित होगी। नए लाभ के योग बनेंगे। व्यापार में आपको तेजी से तरक्की प्राप्त होगी। बता दें कि दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। अब अगली यानी जो चौथी जो राशि आती है वो है यहाँ पर मकर राशि। मकर राशि के आपको बता दें कि अब आपके लिए यह आषाढ़ अमावस्या बहुत ही खास है। माता लक्ष्मी खास कृपा बनी रहेगी। व्यापार में वृद्धि होगी। कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। धन आवक आवक के में वृद्धि होगी।
नौकरी में प्रमोशन होगा, उच्च अधिकारियों का सपोर्ट प्राप्त होगा, शिक्षा के क्षेत्र में सुधार होगा, शिक्षा संबंधी समस्याएँ दूर होंगी और कोई महत्वपूर्ण रिजल्ट आ सकता है। बड़े संस्था में आप दाखिला ले सकते हैं और इसमें उच्च शिक्षा की डिग्री है तो विदेश की यात्राएँ कर सकते हैं। विदेश में बड़े संस्था में आप प्रवेश कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको अनेकों प्रकार की सफलताएँ और कामयाबी प्राप्त होगी। अब अगली यानी जो पांचवी जो राशि आती है वो है यहाँ पर मीन राशि। मीन राशि के आपको बता दें कि आपके कार्य में वृद्धि होगी, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। जो कार्य आपके अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। साथ ही साथ धन व्यापार में वृद्धि होगी, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएँ काफ़ी कारगर साबित होगी, लाभ के योग बने रहेंगे। व्यापार में वृद्धि होगी, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएँ काफ़ी कारगर साबित होगी। साथ ही साथ आप के घर परिवार में शुभ मंगल कार्य होंगे, धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन होगा। बता दें कि अब आपके घर में कथा वार्ता होगी, धर्म कर्म के कार्य करेंगे, धार्मिक कार्यों में काफ़ी व्यस्तता दिखाई देगी। प्रेम जीवन में खुशियां बरसेंगी, लव लाइफ बहुत अच्छी रहेगी, लव पार्टनर को गिफ्ट और उपहार देंगे, उनके साथ काफ़ी अच्छा वक्त बिताने का मौका मिलेगा, ढेर सारी खुशियां प्राप्त होंगी। घर परिवार में आपको अनेकों जगहों से आपको धन का लाभ होगा और साथ ही साथ धन संपत्ति के इजाफा होगा। धनवान और करोड़पति बनने के सुनहरे मौके मिलेंगे। माता लक्ष्मी कृपा से अब आपके भाग्य में वृद्धि होगी। आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। भाग्य सातवें आसमान पर रहेगा। अब अगली यानी जो छठवीं जो राशि आती है वो है यहाँ पर तुला राशि। तुला राशि आपको बता दें कि अब आपके भाग्य में वृद्धि होगी, कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उनको पूरा करने का प्रयास करेंगे। महत्वपूर्ण सफलताएं प्राप्त होंगी। आपके कार्यों में आ रही रुकावटें और अड़चने अब दूर होने वाली है। बता दें कि अब आप अपने व्यापार को और भी बढ़ाएंगे। कोई खास निर्णय और डिसीजन ले सकते हैं। जमीन प्रॉपर्टी से जुड़ा मामला हल होता नजर आएगा। आपके कार्यों में वृद्धि होगी। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से आपको विशेष लाभ होगा। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। साथ ही साथ धन व्यापार में वृद्धि होगी। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएं काफ़ी कारगर साबित होगी। लाभ की स्थिति और धन व्यापार में स्थिति काफ़ी मजबूत रहेगी। अब कोई भी कार्य आपका अधूरा नहीं रहेगा। साथ ही साथ बता दें कि अनेकों जगहों से आपको धन का लाभ होगा। कार्यों में वृद्धि होगी। हर कार्यों में आपको उपलब्धियां प्राप्त होंगी। जो भी कार्य अधूरे पड़े थे उनमें विशेष लाभ होगा। तो दोस्तों ये छह राशियां ऐसी हैं कि इस बार 28-29 जून इस आषाढ़ अमावस्या के दिन माता लक्ष्मी खास कृपा के कारण करोड़पति बनने वाली हैं, धन से मालामाल बनने वाली हैं। तो दोस्तों कमेंट में जरूर लिखेगा जय माँ लक्ष्मी। साथ ही साथ वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय माँ लक्ष्मी।